नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे कुछ बड़ी खबरों की ओर। शुरुआत करेंगे राजधानी दिल्ली से, जहां दिल्ली एनसीआर में मौसम पिछले कुछ दिनों से कोई खास बदलाव नहीं देखने को मिल रहा। इस दौरान अधिकतम तापमान 25 जबकि न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहा। लेकिन आज से मौसम में एक बड़ा बदलाव होने जा रहा है। आज से पारा गिरेगा और अधिकतम तापमान 24 और न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। मौसम विभाग के अनुसार आज से ही बर्फीली हवाएं पहुंचाना शुरू हो जाएगा, जबकि इसके बाद अब दिन के तापमान में भी 2 से 3 डिग्री की गिरावट होगी और रात में भी ठंड बढ़ जाएगी। इससे पहले पिछले दो दिनों से धूप निकली थी, जिसकी वजह से ठंड का एहसास कम हो गया था, लेकिन यहाँ से तापमान गिरते ही ज्यादा महसूस किए जाने लगेगा। इस बीच कोहरा भी देखने को मिलेगा और कोहरे का असर भी आने वाले दिनों में भी दिल्ली में कोहरा छाया रहेगा। हालांकि दिल्ली में मौसम साफ हो जाएगा, कोहरे की वजह से दृश्यता कम होगी। वहीं आज नोएडा में अधिकतम तापमान 23 और न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है, जबकि गुरुग्राम में आज अधिकतम तापमान 24 जबकि न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान जताया गया है। और हाल ही में पीएम मोदी ने तीन कृषि कानूनों को वापस लेने का ऐलान किया था। हालांकि केंद्र के इस फैसले के बाद भी किसानों का आंदोलन जारी है। कृषि कानून से जुड़ी मांगों को लेकर किसानों के आंदोलन के लिए आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। दरअसल संयुक्त किसान मोर्चा केंद्र सरकार के प्रस्ताव पर आज दोपहर दो बजे एक फिर से बैठक करेगा, जहां संयुक्त किसान मोर्चा ने मंगलवार को कहा कि उसने आंदोलन को समाप्त करने का अनुरोध करने वाले सरकार के प्रस्ताव का जवाब दिया है, जिसमें कुछ बिंदुओं पर स्पष्टीकरण मांगा गया। संगठन ने यह भी कहा कि उसने किसानों पर दर्ज फर्जी मामले वापस लेने के लिए आंदोलन समाप्त करने की सरकार की पूर्व शर्त पर भी स्पष्टीकरण मांगा है। किसान नेताओं ने कहा कि वो इस मुद्दे पर बुधवार को यानी कि आज दोपहर दो बजे एक और बैठक करेंगे। भारतीय किसान यूनियन के प्रमुख बलबीर सिंह राजेवाल ने कहा कि सरकार ने एक प्रस्ताव भेजा है और उस पर चर्चा भी हुई और संयुक्त किसान मोर्चा के सभी सदस्यों के सामने उसे पेश किया गया। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार के प्रस्ताव में कहा गया है कि वो न्यूनतम समर्थन मूल्य की कानूनी गारंटी की मांग पर एक समिति का गठन करेगी और इस समिति में एसकेएम के बाहर के किसान संगठन, सरकारी अधिकारी और राज्यों के प्रतिनिधि शामिल होंगे। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भी एमएसपी से लेकर किसानों को मुआवजे तक के मुद्दों पर सरकार पर निशाना साधते हुए संसद में सरकार के सामने एक सूची पेश कर दी है। इस सूची में आंदोलन के दौरान कितने किसानों की जान गई, इसके बारे में बताया गया है। राहुल गांधी ने सूची को पेश करते हुए कहा कि सदन में कृषि मंत्री ने कहा है कि उनके पास किसान आंदोलन में मारे गए किसानों का कोई डेटा नहीं है। हमने इसके बारे में पता लगाया। पंजाब की सरकार ने तकरीबन 400 किसानों को 5 लाख रुपए का मुआवजा दिया है और एक किसानों को रोजगार दिया गया। ये लिस्ट मेरे पास है जो मैं सदन के सामने रख रहा हूं। तो वही बात करें कोरोना वायरस की, तो कोरोना वायरस का एक नया स्वरूप ओमिक्रॉन को लेकर अब उत्तर प्रदेश सरकार ने भी सभी जिलों को सतर्कता और सावधानी बरतने के लिए गाइडलाइन जारी कर दी है। इसके तहत अब प्रदेश में विदेश से आने वाले सभी यात्रियों की आरटीपीसीआर जांच करवाने के अलावा हर एक संक्रमित मरीज का जीनोम परीक्षण भी किया जाएगा। इस दौरान आपको बता दें कि एक बयान के मुताबिक दूसरे राज्यों में ओमिक्रॉन के मामलों की पुष्टि होने के बाद उत्तर प्रदेश सरकार राज्यों की सीमाओं पर सतर्कता बरत रही है। साथ ही ग्रामीण शहरी क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाओं को और भी बेहतर करने पर जोर दिया जा रहा है। बयान के मुताबिक ओमिक्रॉन से निपटने के लिए चिकित्सीय व्यवस्थाओं को तेजी के साथ बेहतर करने का काम किया जा रहा है। प्रदेश में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भी उन्नीस हजार बिस्तर और मेडिकल कॉलेजों में पचपन हजार अतिरिक्त बिस्तरों की व्यवस्था की जा रही है। इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आला अधिकारियों को ओमिक्रॉन के मद्देनजर अस्पतालों में व्यवस्थाओं को दुरुस्त करने के निर्देश दिए। आपको बता दें कि देश भर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के अब तक कुल तेईस मामले सामने आ चुके हैं। सबसे पहले इसके दो मामले कर्नाटक से सामने आए थे। इसे देखते हुए सभी राज्यों ने सतर्कता और भी ज्यादा बढ़ा दी थी। हवाई अड्डों पर भी यात्रियों की जांच फिलहाल की जा रही है। सरकार ने एसओपी भी जारी कर दी है। तो वहीं उत्तर प्रदेश की बात बात करें बिहार की, तो बिहार में भी कोरोना का खतरा धीरे धीरे अब बढ़ने लगा है। दिसंबर के बीते छह दिनों में कोरोना के इक्कीस नए मामले सामने आए। पिछले 24 घंटे के अंदर सात नए कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए। इनमें सबसे अधिक पटना में छह लोग संक्रमण की पुष्टि कर चुके हैं, जबकि एक पॉजिटिव शख्स वैशाली का पाया गया। ये स्थिति तब है जब जांच टारगेट के बाद भी दो लाख के पार नहीं जा रहा। सोमवार को एक लाख बारह हजार आठ सौ अठारह लोगों की जांच हो पाई, जबकि कोरोना के बढ़ते खतरे को लेकर स्वास्थ्य विभाग ने एक अलर्ट जारी कर दिया है। जांच की संख्या बढ़ाने के साथ ही अब नए वेरिएंट को लेकर सतर्कता का निर्देश भी जारी किया गया है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के मुताबिक अब राज्य में करीब सात लाख छब्बीस हजार दो सौ चवालीस लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं, जिनमें से सात लाख चौदह हजार एक सौ छब्बीस लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। ये लोग कोरोना को मात दे चुके हैं, लेकिन आपको बता दें कि बारह हजार नब्बे लोगों की जान इस संक्रमण से चली गई। आंकड़ों के मुताबिक बिहार में अब कोरोना से रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव तीन तीन प्रतिशत पहुंच गई है। संक्रमण का अन्य खतरा भी जिलों की अपेक्षा पटना में काफी अधिक बढ़ गया है। बिहार में कुल 27 एक्टिव मरीज हैं और इनमें से पटना में सबसे अधिक 18 मरीज पाए गए।
अररिया में एक और गया में एक, गोपालगंज में एक, किशनगंज में एक, रोहतास में एक, समस्तीपुर में दो और वैशाली में दो कोरोना एक्टिव मरीज मिले। कोरोना के नए वेरिएंट को लेकर भी अब सरकार ने स्वास्थ्य विभाग को पूरी तरह से अलर्ट मोड पर रखा है। पटना में दुबई से आए दो लोगों की रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आने के बाद से इस अलर्ट को बढ़ा दिया गया है। जीनोम सीक्वेंसिंग कराई जा रही है, इसमें रिपोर्ट आई तो फिर आगे की कार्रवाई की जाएगी। और कोरोना वायरस की इस नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने अब बच्चों को लेकर भी चिंता बढ़ा दी है। दरअसल तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए अब जल्द ही बच्चों के लिए टीकाकरण शुरू होने की सुगबुगाहट चल पड़ी है। इससे पहले ही स्वास्थ्य विभाग बच्चों की जानकारी जुटा रहा है, जिसके लिए शिक्षा विभाग के सहयोग से 12 से 17 साल के स्कूली बच्चों के आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और एड्रेस मांगा गया है। विदेशों से आने वाली सघन निगरानी रखने के साथ ही स्वास्थ्य विभाग को एक और नई जिम्मेदारी मिल गई है। दरअसल कोरोना का नया जो वायरस है, जो नया वेरिएंट है, वो बच्चों के लिए काफी खतरनाक माना जा रहा है। इसकी वजह यह है कि बच्चों के लिए अब तक टीकाकरण नहीं हो सका है। ऐसे में बच्चों की सेहत का ध्यान रखना बेहद जरूरी हो जाता है। बताया जा रहा है कि यह नया वेरिएंट ओमिक्रॉन तीसरी लहर के रूप में सामने आएगा। लिहाजा केंद्र सरकार की ओर से बच्चों के लिए टीकाकरण शुरू करने की तैयारी करने की चर्चा है। स्वास्थ्य विभाग को जिला स्तर पर 12 से 17 साल के बच्चों की जानकारी जुटाने को कहा गया। इनमें उनके आधार कार्ड से लेकर मोबाइल नंबर और एड्रेस के साथ ही स्कूल की जानकारी एकत्र करने को कहा गया। स्वास्थ्य विभाग की टीम स्कूलों में जाकर अब टीकाकरण करेगी। साथ ही बच्चों के लिए बड़ों की तरह टीकाकरण केंद्र नहीं बनाया जाएगा। हालाँकि अभी भी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। अफसरों ने बताया कि उन्हें बच्चों की स्कूल वॉर जानकारी एकत्रित करने को कहा गया है, जबकि टीकाकरण अधिकारी मनोज सैमुअल ने बताया कि जिले के स्कूल के 12 से 17 साल के बच्चों की जानकारी जुटाने के निर्देश दिए गए। ऐसे में उम्मीद ये जताई जा रही है कि बच्चों के लिए भी शीघ्र ही टीकाकरण शुरू हो सकता है। बच्चों के टीकाकरण का ट्रायल अंतिम चरण में है, तो वहीं हो सकता है कि आने वाले समय में ये टीकाकरण शुरू हो जाए। इससे पहले ही आंकड़े जुटाने की योजना बनाई जा रही है। बताया जा रहा है कि जिले में ऐसे बच्चों की संख्या दो से ढाई लाख हो सकती है। बढ़ेंगे आगे और रुख करेंगे मध्य प्रदेश का, जहाँ मध्य प्रदेश में भी कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। 24 घंटे में करीब 16 नए पॉजिटिव मरीज मिले, जबकि 10 दिनों में इंदौर में सबसे ज्यादा 8 कोरोना केस सामने आए। भोपाल में 6 कोरोना के पॉजिटिव मरीज मिले, जबकि यहाँ पर चौरासी साल की एक महिला की मौत की रिपोर्ट भी सामने आई है। इसके अलावा जबलपुर में दो केस हैं। Jabalpur tourism promotion of council यानी कि जे के सीईओ हेमंत सिंह के बेटे की उनकी शादी में आए जर्मन युवक कोरोना पॉजिटिव पाए गए। इसके बाद रिसेप्शन में करीब 2000 लोग शामिल हुए थे। प्रदेश में सोमवार को 13 मरीज ठीक भी हुए। इसके साथ ही आपको बता दें कि एक्टिव मरीजों की संख्या 140 पहुँच गई है। प्रदेश में 19 दिन में करीब दो सौ अट्ठासी कोरोना पॉजिटिव मरीज मिल चुके हैं। रोजाना औसतन 15 केस मिल रहे हैं और इन 19 दिनों में सबसे ज्यादा पॉजिटिव मरीज भोपाल में मिले, जिनकी संख्या एक सौ उनतीस बताई गई। यहाँ रोज औसतन 7 केस सामने आ रहे हैं। इसके अलावा 19 दिन में इंदौर में 100 संक्रमित मिले हैं। प्रदेश में अब तक सात लाख तिरानवे हजार दो सौ छियासठ पॉजिटिव मरीज मिल चुके हैं। इनमें से सात लाख बयासी हजार पाँच सौ सत्तानवे मरीज कोरोना से ठीक हो चुके हैं। कोरोना से अब तक की बात करें तो अब तक दस हजार पाँच सौ उनतीस लोगों की जान भी जा चुकी है। सोमवार को 13 मरीज ठीक हुए और प्रदेश में रिकवरी रेट अट्ठानवे प्रतिशत से ज्यादा है। ऐसे में कोरोना के नए वेरिएंट पर इंदौर कलेक्टर मनीष सिंह ने चेतावनी दी है और कहा है कि आशंका है कि कोरोना का नया वेरिएंट आ गया है और उन्होंने इंदौर को चेतावनी देते हुए कहा कि ओमिक्रॉन तेजी से फैलने वाला वायरस है। अगर ये फैला तो 50 से 500 मरीज होने में देर नहीं लगेगी।